Hi everyone, welcome back to smart study channel. कैसे हैं आप सब? होप सो आपकी प्रेपरेशन अच्छी चल रही होगी exams की, exams अच्छे चल रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, अभी आपका MHI-5 का एग्ज़ाम आने वाला है और कुछ ऑलरेडी इंपॉर्टेंट videos चैनल पे हैं, अगर आपने नहीं देखी तो आप वो देख लीजिए, ठीक है, आपको काफ़ी हेल्प हो सकती है आपके exams में। और आज भी हम बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है MHI-5 का, जो आपका IGNOU का MA history का फ़र्स्ट ईयर का कोर्स है, उसका हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जो काफ़ी बार, अगर मैं IGNOU की बात करूं तो बहुत बार आपके एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ठीक है। तो चांसेस है कि इस बार भी आपको ये क्वेश्चन जो है एग्ज़ाम में देखने को मिले, तो हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। टॉपिक है Daniel Thorner's critique of nationalist views of deindustrialisation, ठीक है। तो ये टॉपिक पे आपको जो है बहुत बार क्वेश्चन मिलता है, ठीक है। 10 मार्क्स का क्वेश्चन आपको आ जाता है, 20 मार्क्स का आ जाता है, ठीक है। तो देखिए इसको अभी डिस्कस करते हैं डिटेल में, ठीक है। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। ऐसी जो और आपकी इंपॉर्टेंट videos होंगी मैं अपलोड अभी करती रहूँगी, ठीक है। तो अभी देखिए इस टॉपिक में क्या है कि आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड समझना होगा। तो जब हम ब्रिटिशर्स की बात करते हैं, कॉलोनियल इकोनॉमी की बात करते हैं, ठीक है, तो उस टाइम अगर आप इंडियन जो हमारे नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस हुए हैं उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है ब्रिटिशर्स को, राइट, ठीक है। उन्होंने बोला है कि हाँ हमारी जो इकोनॉमी है वो जो है उसमें डिक्लाइन हुआ। दादा भाई नौरोजी जो थे उन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी की बात की। Similarly if we talk about industries, ठीक है, तो हमारे नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस ने बोला है कि उस टाइम पे हमारी जो हैंडीक्राफ्ट थी, हमारी ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज थी, वो डिस्ट्रॉय हुई, हमारा जो है डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, इंडस्ट्रीज डेवलप होने की जगह इंडस्ट्रीज हमारी डी डिस्ट्रॉय हुई और हमारा डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, राइट, ठीक है। तो इसी के ऊपर आपका ये क्वेश्चन है। डेनियल थॉर्नर जो है एक वो यूरोपियन है, उन्होंने एक यूरोपियन स्कॉलर हैं, उन्होंने क्रिटिसाइज किया है ये डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो व्यू पॉइंट है नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस का, उसको बेसिकली उन्होंने क्रिटिसाइज किया है। उन्होंने बोला है कि नहीं, इस तरह से डी इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन आ सकता है कि किस तरह से डेनियल थॉर्नर जो है उन्होंने क्रिटिक प्रोवाइड किया of the nationalist views of deindustrialisation, okay. तो इसमें आपको डेनियल थॉर्नर का व्यू पॉइंट बताना है, आपको थोड़ा सा बेसिक जो है स्टार्टिंग में बताना है कि नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस ने डी इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात की है, बट उसके बाद आपको डेनियल थॉर्नर का व्यू पॉइंट जो है डिटेल में डिस्क्राइब करना है, ठीक है गाइस।
तो अभी देखिए यहाँ पे अगर हम नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस की बात करें, फॉर एग्जांपल आर पी दत्त हैं, ठीक है। आर पी दत्त ने इंडिया टुडे में बात की कि 1875 के बाद जो है डी इंडस्ट्रियलाइजेशन और पीजेंटाइजेशन हुआ। डी इंडस्ट्रियलाइजेशन मीन्स जैसे अभी हमने बात की कि हमारी जो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज थी, ठीक है, हैंडलूम्स था और जो हमारी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज थी वो डिस्ट्रॉय हुई, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ। सेकेंडली क्या हुआ कि जैसे जैसे इंडस्ट्री डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ तो उस वजह से जो है लोग जो थे they were moving towards agriculture, ठीक है, ज़्यादा वो एग्रीकल्चरल एग्रेरियन इकोनॉमी की तरफ मूव कर रहे थे, तो पीजेंटाइजेशन हुआ, ठीक है। तो इस तरह से आर पी दत्त हो गए, के एस शेलवांकर हो गए, ठीक है, उन्होंने भी द प्रॉब्लम ऑफ इंडिया में यही बात की। Similarly if we talk about R C Dutt, ठीक है, आर सी दत्त में भी उन्होंने यही बताया। आर सी दत्त ने भी अपनी एक जो वर्क है उनका काफ़ी famous the economic history of India, उसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से जो ब्रिटिश गुड्स थे, ब्रिटिशर्स जो है मैन्युफैक्चर्ड गुड्स वो इंडिया में जो है इंडिया को एक्सपोर्ट करते थे, ठीक है, उनका जो ये इम्पोर्ट हुआ ब्रिटिश मैन्युफैक्चर्ड गुड्स का इंडिया में, उन्होंने किस तरह से पूरा जो है इम्पैक्ट डाला हमारे ट्रेडिशनल गुड्स पे, हमारी ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज़ पे, ठीक है। तो ये सारा नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस का व्यू पॉइंट है अबाउट डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। अब इस चीज़ को जो डेनियल थॉर्नर है यूरोपियन स्कॉलर, उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है, ठीक है। किस तरह से क्रिटिसाइज़ किया है वो हम देखते हैं। बेसिकली वो बोलते हैं कि इस तरह का नहीं हुआ था, ये जो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात है ये सारी बातें गलत हैं, ठीक है। तो आपको बेसिक समझना है इसका। तो now see if we talk about 1950s, ठीक है, 1950s में डेनियल थॉर्नर बोलते हैं कि ये जो एम्प्लॉयमेंट की डिक्लाइन की बात हो रही है कि हाँ 1881 से 1931 का जो ये पीरियड था, ठीक है, after 1875 basically if we talk about nationalist historians, ठीक है, वो 1875 के पीरियड के बाद बोलते हैं कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, ठीक है। तो डेनियल थॉर्नर ये जो सेंसस उस टाइम पे हुआ 1881 टू 1931 का, उसकी बात करते हैं। वो बोलते हैं कि वो जो सेंसस था दैट वाज नॉट करेक्ट, ठीक है, वो जो सेंसस था उसमें करेक्ट रीडिंग नहीं हुई एंड उसके बेसिस पे ये बोला जा रहा है कि जो सेकेंडरी सेक्टर था, जो इंडस्ट्रीज का सेक्टर था, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर था, उसमें एम्प्लॉयमेंट कम हुई है। देखिए अब अगर हम बोल रहे हैं इसका क्या मीनिंग है, अगर हम बेसिक टर्म्स में समझें, ठीक है, हेयर इट इज सेड कि जो सेकेंडरी सेक्टर था मींस जो इंडस्ट्रीज थी, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स था, उसमें एम्प्लॉयमेंट डिक्रीज हुई है। एम्प्लॉयमेंट डिक्रीज हुई है कहीं ना कहीं जो हमारी इंडस्ट्रीज थी, ठीक है, वो जो है उनका वो डाउन गई है, राइट, उसमें एम्प्लॉयमेंट कम हुई है, ज़्यादा लोग जो थे now they were they move to agricultural sector, ठीक है, तो वो जो है Daniel Thorner बोलते हैं कि ये बिलीव करते हैं कि 1881 का जो 1881 से 1931 का सेंसस है उसके अकॉर्डिंग हम अगर बात करें उसमें ये बात की गई है कि सेकेंडरी सेक्टर जो था उसमें एम्प्लॉयमेंट कम हुई है, मीन्स डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है। But according to Daniel Thorner ये जो डेटा था that was not correct, ठीक है, ये डेटा सही नहीं था। इसमें वो बोलते हैं कि अगर हम 1881 की बात करते हैं, 1881 में कहीं ना कहीं ओवर एस्टिमेशन किया गया है, ठीक है, उसमें जो पॉपुलेशन की प्रपोर्शन काउंट की गई है कि कौन कितनी पॉपुलेशन इन्वॉल्व थी इन सेकेंडरी सेक्टर, वो ओवर एस्टिमेटेड है। एक्चुअल में उतनी थी नहीं, पहले ही उतनी नहीं थी। सपोज आप देखिए अकॉर्डिंग टू Daniel Thorner अगर हम सिंपल टर्म्स में समझें, ठीक है, पहले अगर आप कह रहे हैं कि 10 बंदे एम्प्लॉयड थे इन द इंडस्ट्रियल सेक्टर, ठीक है, 1881 में, फिर आप बोल दी बोल दें कि 1931 में पाँच बंदे रह गए, तो आप बोलोगे पाँच का लॉस हुआ है, राइट, मतलब हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले रहे हैं जस्ट, ठीक है। तो बट अगर एक्चुअल में ऐसा हो कि 1881 में एम्प्लॉयड ही छः बंदे हों, ठीक है, और 1931 में पाँच रह गए, तो डिक्लाइन कितने का हुआ, वन का, ठीक है। तो यही Daniel Thorner बोल रहे हैं कि पहले जो 1881 की फिगर थी वो ओवर एस्टिमेटेड फिगर थी, उस टाइम पे एक्चुअल में उतने लोग एम्प्लॉयड ही नहीं थे, ठीक है, जितने बताए गए। इसलिए जब हमने कंपेरिजन किया तो हमें जो डिक्लाइन दिखा इन द इंडस्ट्रियल सेक्टर, ठीक है, जो एम्प्लॉयमेंट में डिक्लाइन दिखा हमें ज़्यादा दिखा। ये कहना किसका है, Daniel Thorner का, ठीक है, क्योंकि वो क्या बोलते हैं कि ये जो एस्टिमेट्स किए गए, ये जो सेंसस किया गया, ठीक है, ये जो रिपोर्ट्स थी, ये इनका डेटा सही नहीं था, because he said कि ये जो एग्रीकल्चर में डेटा वगैरह जो है रिपोर्ट हुआ, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा मतलब अगर हम एस्टिमेट्स वगैरह लगाते हैं, if we talk about agricultural economy, तो ये वो बोलते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल टास्क है, it is it is not easy task, ठीक है, और इसमें ओवर एस्टिमेशन होना is not it is not the like कोई बड़ी बात नहीं है यहाँ पे, ठीक है। वो बोलते हैं क्योंकि एग्रीकल्चरल इकोनॉमी में जो वर्क है उसका क्लियर कट सेपरेशन नहीं होता, ठीक है, कि कौन क्या कर रहा है, कौन किस, ऐसे प्रॉपर जो है कैटेगरीज नहीं डिफाइंड होती, एंड इन दैट केस वो बोलते हैं इसीलिए एग्रेरियन इकोनॉमी में एस्टिमेशन करना is not the easy task. तो उस टाइम पे according to Daniel Thorner properly जो है कैलकुलेशंस नहीं हुई, प्रॉपर एस्टिमेशंस नहीं हुए, ठीक है, इसीलिए वो बोलते हैं कि हमारे पास जो ये डेटा है इसको हम ट्रस्ट नहीं कर सकते, ठीक है, ये इरोनियस है, ये डेटा सही नहीं है, और इसी से लग रहा है कि डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है, जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसमें एम्प्लॉयमेंट कम हुई है, बट एक्चुअल में अकॉर्डिंग टू Daniel Thorner ऐसा नहीं था, ठीक है। अब Daniel Thorner क्या बोलते हैं कि अगर हम प्रॉपरली अगर सेंसस की कैटेगरीज को हम डिवाइड करें अलग अलग सेक्टर, अलग अलग सेक्शंस में, जैसे एक मैन्युफैक्चर एंड ट्रेड हम एक कैटेगरी करें, ठीक है, उसके बाद एग्रीकल्चर एंड जनरल लेबर हम एक और सेपरेट कैटेगरी करें, और मेल और फीमेल वर्कर्स को भी अगर हम अलग अलग देखें, ठीक है, अगर हम इस तरह से कैटेगरीज करके देखें तो हमें पता लगेगा कि जो मेल की जो एक्चुअल प्रपोर्शन है मैन्युफैक्चर सेक्टर में, ठीक है, तो वो ज़्यादा डिक्लाइन नहीं हुई 1881 टू 1931 के पीरियड में, तीन परसेंट से सिर्फ एक परसेंट का फ़र्क पड़ा है, ठीक है, ज़्यादा मतलब तीन परसेंट से जो है, अगर पहले तीन परसेंट का था तो यहाँ पे वो क्या बोलते हैं कि जस्ट वन परसेंट हुई है, ठीक है, ज़्यादा डिक्लाइन नहीं हुआ यहाँ पे। Similarly if we talk about agricultural cum general labour, ठीक है, उसमें अगर हम बात करते हैं वहाँ पे भी टू परसेंट का ही चेंज है, ठीक है, ज़्यादा चेंज नहीं है। तो वी कैन नॉट से कि ये जो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है वो बहुत ज़्यादा बड़े स्केल पे हुआ है as pointed out by nationalist historians, ठीक है। तो इस तरह से डेनियल थॉर्नर जो है क्रिटिसाइज कर रहे हैं नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस को, पूरा वो जो है डेटा के बेसिस पे कह रहे हैं कि ये जो डेटा है ये सही से इसमें रीडिंग्स नहीं आई हैं, ठीक है। सिमिलरली फिर वो फीमेल्स की अलग बात करते हैं, क्योंकि देखिए उन्होंने पहले ही बात की कि मेल और फीमेल को आप अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करिए, ठीक है। तो अब जब फीमेल की बात करते हैं वो बोलते हैं कि अगर हम 1881, क्योंकि 1881 का जो डेटा है उन्होंने क्या बोला है, ओवर एस्टिमेटेड डेटा है, वो एक्चुअल में था ही नहीं उतना, ठीक है। तो इसलिए वो कहते हैं कि अगर हम 1881 के डेटा को बाहर निकाल दें, ठीक है, तो वुमेन को अगर हम मैन्युफैक्चर कम ट्रेड सेक्टर में देखें, ठीक है, तो वहाँ पे डिक्लाइन हुआ है 17% से 14%, ठीक है। 17% 1901 में था, 14% 1931 में था, तीन परसेंट का ही यहाँ पे फ़र्क पड़ा है। और अगर हम एग्रीकल्चर वाली में देखें, एग्रीकल्चर कम जनरल लेबर में, उसमें तो एक परसेंट का इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो according to Daniel Thorner basically ये जो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन था बिटवीन 1815 टू 1880 एक्चुअल में हुआ है, ना कि जो बाद वाला 1881 टू 1931 का पीरियड जो बताते हैं नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस, ठीक है, वो बोलते हैं इस टाइम पे कोई कोई ज़्यादा जो है चेंज नहीं हुआ, ठीक है। तो इस तरह से क्रिटिसाइज किया है डेनियल थॉर्नर ने। देखिए बेसिकली ये सारा डेटा का है, आपको ये थोड़ी सी फिगर्स याद रखनी होंगी, ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको सिंपल इतना बताना है कि हाँ नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस मानते थे कि डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ अंडर ब्रिटिशर्स, ठीक है, और मेनली 1875 के बाद हुआ, ठीक है। बट अगर हम डेनियल थॉर्नर की बात करें, डेनियल थॉर्नर बोलते हैं कि ये जो 1881 से 1931 का पीरियड है जिसमें आप ये सारा कैलकुलेशन कर रहे हैं, ठीक है, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का, वो सेंसस जो आप कंसीडर कर रहे हैं वो सेंसस ही ठीक नहीं है, उसमें रीडिंग्स ठीक नहीं है, ठीक है। वो अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड करने की बात करते हैं, उसके बेसिस पे बताते हैं कि इस तरह से जो है एक्चुअल में डिक्लाइन हुआ है एम्प्लॉयमेंट में, और उसके बेस पे हम ये नहीं बोल सकते कि हाँ ज़्यादा सिग्निफिकेंट डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है। इसी तरह से वो जो है क्रिटिक प्रोवाइड करते हैं टू द नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस, ठीक है। तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है गाइस ये क्वेश्चन, आपको थोड़ा सा भी लगेगा, एक दो बार अगर आप वीडियो को इसको दोबारा से सुनेंगे आपके माइंड में ये फिगर्स भी सेट हो जाएंगी, ठीक है। बस आपको ये फिगर्स माइंड में रखनी है, ठीक है। तो ये आपको टेन मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है या फिर आपको ट्वेंटी मार्क्स का भी क्वेश्चन आ सकता है। इसमें आपको जो है दो हिस्टोरियंस के बारे में डिस्क्राइब करना बोल सकते हैं, डेनियल थॉर्नर, तीर्थंकर रॉय का बता सकते हैं साथ में, ठीक है। तो अगर टाइम होगा, अभी मैं शायद आपको तीर्थंकर रॉय का जो है वो भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर दूंगी, ठीक है। तो आप वो भी रिवाइज कर लेना और इसको भी आप रिवाइज कर लीजिए, काफ़ी बार रिपीट हुआ है तो मे बी इस बार भी आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन मिल जाए, ठीक है। तो अगर आपको इसमें कोई भी डाउट्स हैं आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए, ठीक है, आप व्हाट्सएप पे जो है रीच आउट कर सकते हैं, टेलीग्राम पे रीच आउट कर सकते हैं। जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगी, ठीक है। ग्रुप्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको कोई भी हेल्प चाहिए आप वो बोल सकते हैं। बाकी list of important questions already आपके जो है चैनल पे ये अपलोड हो रखा है, ठीक है। MHI-5 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑलरेडी यहाँ पे अपलोड किए गए हैं, तो आप उनको एक बार चेक कर लीजिए, उनके अकॉर्डिंग आई से रिवाइज कर लीजिए टॉपिक को, तो काफ़ी आपको जो है हेल्प मिल सकती है आपके एग्ज़ाम में, ठीक है। बाकी कॉन्फिडेंट होकर एग्ज़ाम लिखिए, अच्छा आपका रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then bye bye guys, all the best for your exams.